नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, drdo अपना ध्यान मिसाइलों से हटाकर अब बम वर्षक विमानों और उन्नत ड्रोन को विकसित करने पर लगा रहा है। अब drdo एक ऐसे विमान को विकसित करने जा रहा है जो एक साथ मल्टी फ़ंक्शन कार्यों में उपयोग किया जाएगा और जिसे नेत्र मार्क टू के नाम से जाना जाएगा और इसका उपयोग बम वर्षक विमान, सर्विलांस और ट्रांसपोर्ट जैसे कार्यों में किया जाएगा और इस विमान में हाई इंटेंसिटी रडार का उपयोग किया जाएगा और इन्हीं हाई इंटेंसिटी रडार की मदद से यह दुश्मन के बहुत ही करीब जाकर खुफिया जानकारी लाकर भारतीय सेना को देगा। और drdo की बंगलुरु वाली शाखा में एक खास तरह के विमान में इन सभी टेक्नोलॉजी को लगाया जा चुका है और ये सारा प्रोसेस खुद भारतीय वायुसेना की देखरेख में किया गया है। और सबसे पहले नेत्र मार्क टू का पहला टेस्ट किया जाएगा और ये टेस्ट सफल होने के बाद drdo एयर इंडिया के छह पुराने विमानों को खरीदेगा और इन विमानों के अंदर चेंजेस करके इनको मल्टी फ़ंक्शन विमान में बदला जाएगा और इस सारी प्रोसेस में फ्रांस की मदद भी ली जाएगी और इन विमानों में जो शुरुआती बदलाव किए जाएँगे वो फ्रांस के द्वारा ही किए जाएँगे और इनके लिए फ्रांस से डील भी हो चुकी है। और जो शुरुआती टेस्ट होने वाला है उसके बाद एयर इंडिया के विमानों को फ्रांस भेज दिया जाएगा और जब ये विमान फ्रांस से लौटकर भारत आएँगे तो इसमें जितनी भी टेक्नोलॉजी लगाई जाएगी वो सब भारत की ही होगी और फ्रांस सिर्फ़ इस विमानों के उस एरिया में बदलाव करेगा जिससे इन विमानों को एयर BOMBER के रूप में बदला जाए। और बताया ये भी जा रहा है कि इसमें जिस रडार को लगाया जाएगा वो बहुत ही पावरफुल रडार होगा और इसका रडार काफ़ी लंबी दूरी को ट्रैक करेगा। वहीं इस विमान के द्वारा दुश्मन के बंकरों को तबाह करने और किसी बड़े हिस्से पर बम बरसाने के उपयोग में लिया जाएगा और सर्जिकल स्ट्राइक से पहले इन्हीं विमानों को भेजकर सर्विलांस भी किया जाएगा। और अभी कुछ दिनों पहले भारत ने एक डिफेंस डील को दूसरे देशों से कैंसिल किया था तो उस डील में एक बम वर्षक विमान भी शामिल था, जिसकी डील भी रद्द हो चुकी थी। और यही कारण है कि भारत पुराने विमानों को मॉडिफाइड करके आत्मनिर्भर अभियान के तहत विकसित करेगा। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि भारत के पास एक भी बड़े BOMBER उपलब्ध नहीं है, और ऐसे में ये BOMBER भी काफ़ी ज़्यादा काम में आ सकते हैं। और भारत के पास जगुआर जैसे BOMBER तो हैं, लेकिन ये विमान ज़्यादा बॉम्ब को नहीं ले जा सकते। वहीं बड़े विमानों में ज़्यादा बॉम्ब को लगाया जा सकता है और किसी भी बड़े एरिया को आसानी से तबाह भी किया जा सकता है। अब आप लोगों का क्या कहना है भारत के इस कदम पर कमेंट में ज़रूर बताएँ और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाएँ ताकि सभी डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।